तो फ्रेंड, Sarkari Job Khabar में आप सभी का हार्दिक स्वागत है। फ्रेंड्स, रेलवे भर्ती परीक्षा 2022 RRB NTPC और RRC ग्रुप डी के लिए जो है रेलवे की तरफ से एक बहुत बड़ी नोटिस जारी किया गया है। सभी छात्रों का जो है मांग था उनको पूरा कर लिया गया है। तो इस वीडियो में पूरी जानकारी देंगे, बने रहिएगा वीडियो में अंत तक। अगर आप हमारे चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन दबा के नोटिफिकेशन ऑल कर दीजिएगा, जिससे कि आपको रेलवे से जुड़ी पल पल की अपडेट मिलती रहे। तो चलिए फ्रेंड, देखते हैं क्या ऑफिशियल नोटिस आया हुआ है रेलवे की तरफ से। अभी हमने आरआरबी इलाहाबाद का Official site खोल रखा है। इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में भी डायरेक्ट लिंक दिया हुआ है, आप वहां से जाके भी डायरेक्ट इस साइट पर आ सकते हैं। इसमें जैसे नीचे स्क्रॉल कीजिएगा तो यहाँ का important notice to candidates of C N number one oblique दो हज़ार उन्नीस N T P C N C N number R R C C N one oblique दो हज़ार उन्नीस जो है लेवल वन वाले पोस्ट पे, इस पर जैसे ही क्लिक कीजिएगा जो तो कुछ इस तरह से खुल के सामने आएगा। देखिए friends, government of India, ministry of railway, railway recruitment board notice, ministry of railway in the terms of order number ये दिए हुआ है छब्बीस एक दो हज़ार बाईस को जो है committed committee examining to the corners, यह जो है सी एन वन ओब्लिक दो हज़ार उन्नीस N T P C and C N one oblique दो हज़ार उन्नीस लेवल वन के कैंडिडेट से संबंधित जो है नोटिस था। इसमें कह रहा है कि आपका जो है एन टी पी सी का जो है एग्ज़ाम हुआ था उसमें सी बी टी वन में बीस टाइम बीस गुना रिजल्ट दिया जाएगा और आपका जो है जो है कहता है pay level wise second stage C B T जो आपको होने वाला है, सी बी टी होने वाला है। यह जो है एग्ज़ाम आपको कब होने वाला है तो यह एग्ज़ाम आपको बता दें कि यह एग्ज़ाम जो है आपको यहाँ बता देते हैं आपको, कहता है the candidate the candidate already allowed qualify will community remain qualified. जो स्टूडेंट पहले से पास आउट है उसको जो है वही रखा जाएगा और दोबारा जो स्टूडेंट जो है इसमें जोड़ के बीस गुना जो है आपका रिजल्ट दिया जाएगा। आपका जो है एग्ज़ाम एन टी पी सी का जो है एग्ज़ाम जो है आपको कहता है revise result of four pay level decreased by first week of April 2022। आपका जो है जो बाकी स्टूडेंट उसका रिजल्ट जो है अप्रैल 2022 में आ जाएगा। और कहता है second stage C B T pay level six to had been मई 2022 में आपका जो है इसका सी बी टी टू का एग्ज़ाम होगा। और रहा बात की आपको ग्रुप डी का एग्ज़ाम कब होगा तो ग्रुप डी का एग्ज़ाम जो आपको जुलाई 2022 में टेंटेटिव है वहाँ जो है शुरू कर दिया जाएगा 2022 को। ये नोटिस जो है दस तीन दो हज़ार बाईस को जारी किया गया है चेयरपर्सन रेलवे रिक्रूटमेंट बोर्ड के द्वारा। तो अब रहा बात की जो है अब नॉर्मलाइज का बाद जो है सभी बोर्ड जो है दो चार बोर्ड मिलकर एक ही बार में एग्ज़ाम जो है ले लेगा, जैसे एनटीपीसी हो और आप या ग्रुप डी हो, दोनों के एग्ज़ाम जो है जिससे कि नॉर्मलाइज का जो है समस्या थोड़ा ख़त्म हो और नॉर्मलाइज जो है आसान तरीका से दे देगा, जिससे कि सभी स्टूडेंट समझ जाए। तो फ्रेंड्स, ये था नोटिफिकेशन। आज की वीडियो में बस इतना ही। अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगे चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर बेल आइकन दबा नोटिफिकेशन ऑल कर दीजिए, जिससे कि पल पल की अपडेट आपको मिलती रहे। धन्यवाद।